सो हाय दोस्तों, Canon M50 Mark II के मिनी सीरीज़ के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मेरे को एक ऐसा सेटिंग मिला है कैमरा के अंदर जिसकी मदद से दोस्तों आप अपना जो यहाँ पे वीडियोग्राफी है उसको आप और भी ज़्यादा वाइडली आप रिकॉर्ड कर पाओगे। इसका मतलब दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा जो है जब आप नया नया कैमरा को परचेज करते हो तब दोस्तों ये जो सेटिंग है ये डिफ़ॉल्ट पे होता है। जब ये डिफ़ॉल्ट पे होता है तब दोस्तों आपकी जो वीडियो है ये थोड़ी सी क्रॉप हो जाती है। दोस्तों कैसे आप इसको फिक्स कर सकते हो और इसका क्या नुकसान है, क्या फ़ायदा है, वो भी मैं चलिए आपको बता देता हूँ। उसके बाद मैं आपको सेटिंग पे लेके चलता हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप इसको सेट कर पाओगे, ठीक है। दोस्तों मान लीजिए आप मेरी तरह वीडियो को रिकॉर्ड करते हो, यानी कि स्टैंड पे लगा के सिर्फ एक ही जगह पे वीडियो यहाँ पे रिकॉर्ड करते हो, तब दोस्तों आप इस सेटिंग को कर सकते हो, तब आपको यहाँ पे वाइड फील्ड आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों आपको करना यह है कि आपको दोस्तों इसमें IS देखने को मिलता है, यानी कि इमेज स्टेबलाइजेशन जो है ये आपको देखने को मिलता है, जो कि बाय डिफॉल्ट यहाँ पे इनेबल होता है वीडियोज़ के अंदर। अगर दोस्तों आप इसको ऑफ कर देते हो तब दोस्तों आपकी जो वीडियो है वो और भी ज़्यादा वाइड हो जाती है, ठीक है। अब कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन दोस्तों अगर यहाँ पे आप व्लॉगिंग वगैरह करते हो या फिर अगर आप यहाँ पे कैमरा को अपने हाथ में लेके चलते हो तब दोस्तों आप इस सेटिंग को ऑफ मत करना, क्योंकि ऐसा करने से दोस्तों आपकी जो यहाँ पे वीडियो है ये तो वाइड हो जाएगी, लेकिन वो जो वीडियो है ये काफ़ी ज़्यादा शेक होने लगेगी। इसका मतलब दोस्तों आपको वाइड एंगल तो देखने को मिल जाएगा, लेकिन आपकी जो वीडियो की स्टेबलाइजेशन है वो बंद हो जाएगी, ठीक है। दोस्तों अगर आप मेरी तरह से यहाँ पे वीडियो को रिकॉर्ड करते हो तब दोस्तों आप इस सेटिंग को कर सकते हो। चलिए यहाँ पे हम बढ़ते अपने कैमरा की तरफ और मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप इस चीज़ को सेट कर सकते हो। तो यहाँ पे गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे है मेरे पास कैनन का M fifty Mark two। अगर आपके पास कोई भी जो कैनन का यहाँ पे कैमरा है तो आप इस चीज़ को ट्राई कर सकते हो। तो सबसे पहली चीज़ जो कि आपको करनी है वो ये है कि यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो अभी मेरा जो कैमरा है ये है यहाँ पे मैनुअल मोड पे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना जो कैमरा है उसको आपको वीडियो मोड पे सेट करना है। अब वीडियो मोड पे इसलिए सेट करना है क्योंकि ये फीचर आपको सिर्फ और सिर्फ जो है वीडियो मोड पे आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है कि अपना जो कैमरा है उसको यहाँ पे आपको कर लेना है ऑन, और जैसे ही आप यहाँ पे कैमरा को ऑन करते हो सबसे पहले दोस्तों अगर यहाँ पे आप सेट वाले बटन के ऊपर क्लिक करते हो दोस्तों यहाँ पे आपको चूज़ मोड का आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इसके ऊपर क्लिक करके आपको यहाँ पे मैनुअल पे आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको इतना करने के बाद आपको आगे क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले आप ये चीज़ जान लो कि अगर आपके पास यहाँ पे कैमरा के अंदर OIS देखने को मिलता है, यानी कि ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन देखने को मिलता है, तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बात हो जाएगी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपकी जो कैमरा है उसको आप वाइड एंगल पे भी सेट करोगे फिर भी आपकी जो वीडियो है वो यहाँ पे उतना ज़्यादा शेक नहीं होगा, ठीक है। तो अब आपको सिंपल सा काम करना है कि आपको इस सेट वाले बटन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, और जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे मेक श्योर कर लेना कि ये वीडियो मोड पे है और मैनुअल मोड पे, ठीक है, मैनुअल वीडियो मोड पे। तो अब आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है और नीचे आना है और नीचे आना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जैसे कि आप देख पा रहे हो मूवी डिजिटल IS आपको देखने को मिल जाता है। तो बाय डिफॉल्ट दोस्तों ये इस वाले पे रहता है, जैसे कि आप देख पा रहे हो ये बीच वाले पे।
आपको क्या करना है कि आपको सिंपली इसको आपको ऑफ कर देना है। और जैसे कि आप देख पा रहे हो, जैसे ही मैंने इसको ऑफ किया, मेरा जो यहाँ पे वीडियो है यहाँ पे थोड़ा वाइड हो गया। अगर आपको नहीं दिखा तो मैं आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ। ये बीच वाले पे जैसे कि आप देख पा रहे हो ये थोड़ा सा क्रॉप हो चुका है, लेकिन आप अगर इसको ऑफ कर देते हो तो ये थोड़ा सा वाइड हो जाता है, ठीक है। तो आप सिंपली इसके ऊपर क्लिक करके आपको सिंपली यहाँ पे सेट वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। आप दोस्तों अगर यहाँ पे आप वीडियो पर रिकॉर्ड करोगे तो दोस्तों ये थोड़ा सा वाइड आपको देखने को मिल जाएगा। सो I hope दोस्तों आप सभी लोग को आज के जो वीडियो था ये आप सभी लोग को पसंद आया होगा। अगर यहाँ पे आप कोई भी कैमरा वगैरह को यूज़ करते हो, अगर आप कैनन का नहीं यूज़ करते हो, अगर आप दूसरे ब्रांड का भी यहाँ पे अगर आप यहाँ पे कैमरा को यूज़ करते हो, तब दोस्तों आप अपने कैमरा के अंदर इस सेटिंग को ढूंढ सकते हो, क्योंकि हर एक मोस्टली ज़्यादातर यहाँ पे कैमरास के अंदर ये सेटिंग दिया गया होता है, बस आपको ढूंढने की देरी है, तो आप चाहो तो उसको ढूंढ सकते हो। और कैसा लगा आज के वीडियो मेरे को कमेंट करके ज़रूर से बता देना। सो आज के बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।